ना k map का हम लोगों ने बेसिक स्ट्रक्चर तो देख लिया था, कैसे उसमें एलिमेंट को पेयर करते हैं, कैसे उसके एक्सप्रेशंस लिखते हैं। ना अब हम लोग देखते हैं उसके type, 2 variable k map, 3 variable k map, 4 variable k map, ठीक है। तो 2 वेरिएबल k map मतलब 2 का पावर एन यानी 2 का power 2 that is equal to 4, मतलब इसमें टोटल 4 ब्लॉक हो सकते हैं। और ये ब्लॉक आपके सामने है M zero, M one, M two और एम थ्री। उसको नंबरिंग 0 1 2 3 ऐसे हम लोग करते हैं। ना अब देखते हैं हम लोग 3 वेरिएबल k map. 3 variable k map में 2 का power 3 that is equal to 8 number of block हो सकते हैं। यहाँ पे 8 नंबर ऑफ ब्लॉक्स बनाए हुए हैं और उनका कुछ अरेंजमेंट इस तरीके से है। यहाँ पे ए बी then सी। ना फर्स्ट आप कॉलम क्या देख पा रहे हैं, 0 0 एंड then 0। That means ए का कॉम्प्लीमेंट, बी का कॉम्प्लीमेंट, सी का कॉम्प्लीमेंट, तीनों ही कॉम्प्लीमेंट होगा। दूसरे वाले में आप देखते होंगे A complement, B complement and C. C क्यों कॉम्प्लीमेंट नहीं है? क्योंकि यहाँ पे सी की जो वैल्यू है वो 1 है, ठीक है। इसी तरीके से बाकी सब भी फिलअप किए गए हैं। ना अब है 4 वेरिएबल k map. 4 variable k map means 2 का power 4 that is equal to 16 number of block इसमें हो सकते हैं। और यहाँ पे 16 नंबर ऑफ ब्लॉक्स हैं A B and C D. Now 0 0 0 1 कुछ इस तरीके का इसका अरेंजमेंट होगा। नाउ हम लोग सिंपली भाषा में समझें तो 0 के लिए कॉम्प्लीमेंट लेते हैं और 1 के लिए सिंपल टर्म लिखते हैं। तो ये जो भी आपको A bar B bar C bar जो डिफिकल्ट देखने में लग रहा है वो डिफिकल्ट है नहीं। आप स्टार्टिंग का देखिएगा तो 0 0 0 0 मतलब चारों ही 0 है, मतलब चारों ही कॉम्प्लीमेंट में लिखेंगे, ठीक है। अगर आप दूसरे में देखोगे तो 0 0 एंड then 0 1, मतलब जो 3 0 है उसके लिए तो कॉम्प्लीमेंट होगा, मतलब ए बी सी के लिए कॉम्प्लीमेंट तो होगा लेकिन डी के लिए कॉम्प्लीमेंट नहीं होगा। बाकी सब भी कुछ वैसे ही फिलअप होंगे। नाउ यहाँ पे है 3 वेरिएबल k map के कुछ न्यूमेरिकल, जैसे एफ जीरो फोर दिया हुआ है, मतलब 0 और फोर्थ पोजीशन में आप क्या फिलअप कर दीजिए। देखिए जैसे एफ जीरो और फोर दिया हुआ है तो आप कैसे पहचानोगे कि ये 3 वेरिएबल का है या फिर 2 वेरिएबल का है या फिर 4 वेरिएबल का है। चूंकि 3 वेरिएबल में मैक्सिमम 7 आप डिजिट लिखते हैं, टोटल 8 प्लेसेस होते हैं, तो जो 4 है वो सब इसमें आते हैं, लेकिन 2 वेरिएबल में 0 1 2 3 तक ही होता है। मतलब यहाँ पे 4 आया तो आप इसी से समझ पाइएगा कि ये 3 वेरिएबल होगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, 0 और 4 के जगह 1 फिलअप कर देंगे और उसके बाद वो पेयरिंग कर देंगे, 1 और 1 पेयरिंग हो गया। अब आप देखिए ए साइड 0 और 1 मतलब जो पेयरिंग हुआ है उसमें ए का वैल्यू क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, लेकिन जो बी सी का वैल्यू है वो चेंज नहीं हो रहा है, यानी इसी वजह से बी कॉम्प्लीमेंट और सी कॉम्प्लीमेंट है। ना दूसरा एक और मैं समझा देता हूँ, बाकी सब तो आप इसी बेसिस पे समझ सकते हो, काफ़ी इजी है। दूसरा है 4 एंड 5। ना 4 एंड 5 में भी वापस से 3 वेरिएबल k map होगा। मैंने 4 और 5th place पे बिट को रख दिया, 1 को रख दिया है ना, उसका पेयरिंग किया। अब देखें तो ए की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, ए की वैल्यू 1 ही है तो ए होगा।
और बी सी में आप बी सी के वैल्यू थोड़ी मोड़ी चेंज हो रही है, यहाँ बी कम्प्लीमेंट सी कम्प्लीमेंट है और यहाँ बी कम्प्लीमेंट सी है, मतलब बी कम्प्लीमेंट चेंज नहीं हो रहा है, तो ए बी कम्प्लीमेंट हो जाएगा ना। बाकी सब वैसे ही हों बनेंगे इसमें ना। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं 4 वेरिएबल K map का। तो 4 वेरिएबल K map का एग्जाम्पल 0 और 8, 8 आया मतलब इसी से पता चल जाएगा कि ये 4 वेरिएबल K map होगा। जो 3 वेरिएबल K map होगा उसमें हाईएस्ट वैल्यू कितनी होती है, 7 होती है किसी भी स्टोरेज की। तो 0 और 8 प्लस पे हम लोगों ने 1 रख दिया और उसको वापस से पेयरिंग कर दिया। जब मैंने पेयरिंग किया तो क्या देखा, सी, सी डी में कोई चेंजेस नहीं आ रही है, जबकि यहाँ है ए बार बी बार और सबसे नीचे में आप देखिएगा तो ए बी बार, मतलब बी बार में भी कोई चेंजेस नहीं हो रहा है। तो इसी वजह से इसका क्या आप बुलियन एक्सप्रेशन लिख पाओगे, बी बार सी बार और डी बार। बाकी सब भी न्यूमेरिकल कुछ इसी टाइप से बनेंगे। नो यहाँ पे है 4 वेरिएबल K map का कुछ और एग्जाम्पल, ठीक है, थोड़ा और डिफिकल्ट एग्जाम्पल के साथ चलते हैं। जैसे यहाँ पे ऊपर वाले कॉलम में थर्ड नंबर वाला हम लोग देखते हैं, थोड़ा डिफिकल्ट दिख रहा है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। 0 3 5 6 9 10 12 और 15, इतने सारे एलिमेंट हैं। 15 है हाईएस्ट, और ये हाईएस्ट कितना ले सकता है, 15 ही ले सकता है। तो हम लोगों ने सारे जहाँ जो जो प्लेस पे है वहाँ वहाँ 1 हम लोगों ने फिलअप कर दिया ना। उसके बाद हम लोगों ने किया पेयरिंग। तो जब पेयरिंग किया तो देखा क्या कि एक भी पेयर मैच नहीं कर रहा, मतलब कोई भी डबल पेयर नहीं बनेगा, सारा ही सिंगल पेयर बनेगा। फिर उसके कॉरस्पॉन्डिंग हम लोगों ने बुलियन एक्सप्रेशंस लिख दिए हैं। नाउ इसी में आता है एक डोंट केयर कंडीशन। अब डोंट केयर कंडीशन क्यों यूज़ किया जाता है? सपोज कीजिए आपने बुलियन एक्सप्रेशन लिखा तो वो थोड़ा सा बड़ा आ रहा है, तो कुछ कुछ जगह को हम लोग क्या करेंगे, एज अ डोंट केयर ले लेंगे, एज अ क्रॉस ले लेंगे, मतलब इसको भी इंक्लूड हम लोग कर सकते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं डोंट केयर कंडीशन। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि 1 और 1 तो है ही, साथ ही 2 क्रॉसेस भी हैं, मतलब ये चारों का हम पेयरिंग बना सकते हैं, उसमें कोई भी फर्क नहीं पड़ता। अगर डोंट केयर कंडीशन नहीं रख, रहता, मतलब क्रॉस नहीं रहता, तो आपको क्या करना पड़ता, 1 का सिंगल पेयर और इस वाले वन, 1 का सिंगल पेयर बनाना पड़ता। तो डोंट केयर की वजह से क्या हो गया, जो बुलियन एक्सप्रेशंस आ रहे हैं वो और छोटे हो गए हैं, रिड्यूस हो जाते हैं। आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि जितना बड़ा ग्रुप बनेगा उतना छोटा बुलियन एक्सप्रेशन आता है ना। अब हम लोग देख लेते हैं उसकी लॉजिकल डायग्राम कैसे डिज़ाइन की जाती है। ना आपने K map के किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व किया, ठीक है, जैसे यहाँ पे 3 5 6 7 का एक क्वेश्चन है, आपने ग्रुपिंग कर ली और फिर आपको बुलियन एक्सप्रेशन मिल गया, लेकिन आप उसको लॉजिकल डायग्राम में रिप्रेजेंट कैसे करोगे, सवालिया निशान ये है ना। तो रिप्रेजेंट करने का सिंपल सा फॉर्मूला है, ए सी, ए बी और बी सी है। कितने हैं? ए बी सी, मतलब आपके पास तीन एलिमेंट हैं तो आप तीनों एलिमेंट को ले लिए। उसके बाद आपने क्या किया, ए और सी को मल्टीप्लाई किया, देन ए और बी को भी मल्टीप्लाई किया, एंड देन बी और सी को भी मल्टीप्लाई किया। मतलब कहने का मतलब ये है, इन तीनों में आपने एंड गेट का यूज़ किया। उसके बाद इन तीनों का जो रिजल्ट मिला उसमें आपने और गेट लगा दिया, मतलब तीनों को सिंपली ऐड कर दिया। तो आप लॉजिकल डायग्राम में देख पा रहे होंगे यहाँ पे नॉट गेट का भी यूज़ किया है, तो यहाँ पे नॉट गेट का कोई भी यूज़ नहीं है। आप नॉट गेट का यूज़ नहीं भी कीजिएगा तो कोई दिक्कत, कोई भी परेशानी नहीं है। नाउ यहाँ पे एक और के मैप दिया हुआ है, 2 3 4 5 6 7 8 9, काफ़ी अच्छा खासा लंबा दिया हुआ है। इसको भी बनाया गया है, यहाँ पे 9 है, यानी जाहिर सी बात है इसके 16 नंबर ऑफ रोज होंगे, ठीक है। उसके बाद आपको एक्सप्रेशन मिला A bar C plus A bar B plus A B bar C bar, then आपने इसका लॉजिकल डायग्राम बना लिया। सिंपल है, ए बार सी मतलब ए का कॉम्प्लीमेंट कर दीजिए, सी से एंड कर दीजिए, simple. A bar B, A का कॉम्प्लीमेंट कीजिए, बी से एंड कर दीजिए, then A B bar C bar मतलब ए को देन बी को कॉम्प्लीमेंट करके सी को कॉम्प्लीमेंट करके इन तीनों को एंड कर दीजिए। उसके बाद आपको जो तीनों एक्सप्रेशन मिले, जो तीनों वैल्यू मिली, इन तीनों को और गेट से कनेक्ट कर दीजिए, सिंपल। ना यहाँ पे हो गया ये चैप्टर खत्म। आने वाले लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं half adder, full adder, half subtractor, full subtractor, multiplexer, demultiplexer, encoder, decoder, fully detail में हम लोग देखने वाले हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।